हर हर महादेव दोस्तों आज सुनिये सौंबार ब्रत का था जो सौंबार के दिन सुनने से भग्ता की सभी मनों कामना पूर्ण होती हैं एक बहुत धनवान सहुकार था जिसके घर धन आदिक किसी प्रकार की कमी नहीं थी परंतो उसको एक दुख था कि उसके कोई पुत्र नहीं था वह इसी चिंता में राद दिन लगा रहता था वह पुत्र की कामना के लिए प्रती सौंबार को शिवजी का ब्रत और पूजन किया करता था तथा साइकाल को शिव मंदिर में जाकर शिवजी के श्री भिग्रह के सामने वह दीपक जलाया करता था उसके इस भक्ति भाब को देखकर एक समय श्री पार्वती जी ने शिवजी महाराज से कहा कि महाराज यह साउकर आपका अनन्य भक्त है और सदैव आपका ब्रत और पूजन बड़ी श्रद्धा से करता है इसकी मनुकामना फून करनी चाहिए शिवजी ने कहा हे पार्वती यह संसार कर्म छेतर है जैसे किसान खेत में जैसा बीज गोता है वैसा ही फल काटता है उसी तरह इस संसार में जैसा कर्म करते हैं वैसा ही फल भोगते हैं पार्वती जी ने अत्यनता ग्रह से कहा महाराज जब यह आपका अनन्य भक्त है और इसको अगर किसी प्रकार का दुख है तो उसको अवश्य दूर करना चाहिए क्योंकि आप सदैव अपने भक्तों पर दयालू होते हैं और उनके दुखों को दूर करते हैं यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो मनोष्य आपकी सेवा तथा ब्रत क्यों करेंगे पारवती जी ऐसा आगरहे देख उस शिवजी महाराज कहने लगे हे पारवती इसके कोई पुत्र नहीं है इसी चिंता में यह अती दुखी रहता है इसके भागय में पुत्र न होने पर भी म मैं इसको पुत्र की प्राप्ति कावर देता हूँ परन्त यह पुत्र केवल बारह वर्ष तक जीवित रहेगा इसके वश्यात वह मृत्यू को प्राप्त हो जाएगा इसके अधिक मैं और कुछ नहीं इसके लिए नहीं कर सकता यह सब बातें साहुकार सुन रहा था इसके उसको न कुछ प्रसंता हुई और ना ही कुछ दुख हुआ वह पहले जैसा ही शिवजी महाराज का व्रत और सूजन करता रहा कुछ काल व्यतीत हो जाने पर साहुकार की स्त्री गर्व बती हुई और दसवे महिने उसके गर्व से अती सुन्दर पुत्र की प्राप्ती और ना ही किसी को भेद ही बताया जब वह बालक 11 वर्ष का हो गया तो उस बालक की माता ने उसके पिता से विवहा आदी के लिए कहा तो वह साहुकार कहने लगे कि अभी मैं इसका विवा नहीं करूँगा अपने पुत्र को काशी जी पढ़ने के लिए भेजूँगा फिर साहुकार ने अपने साले अर्थात बालक के मामा को बुलाया उसको बहुत सधन दे कर कहा तुम इस बालक को काशी जी पढ़ने के लिए ले जाओ और रास्ते में जिस स्थान पर भी जाओ यग्य करते और भ्रामडों को भोजन कराते जाओ वह दोनों मामा भांजे यग्य करते और भ्रामडों को भोजन कराते जा रहे थे रास्ते में उनको एक शहर पड़ा उस शहर में राजा की कन्या का विवाहा था और दूसरे राजा का लड़का जो विवाह कराने के लिए बाराप लेकर आया था वह एक आँख से काना था उसके पिता को इस बात की बड़ी चिंता थी कि कहीं वर को देख कन्या के माता पिता विवाहक में किसी प्रकार की अर्चन पैदा ना कर दें इस कारण जब उसने अती सुंदर सेथ के लड़के को देखा तो मन में विचार किया कि क्यों न दरवाजे के समय इस लड़के से वर का काम चलाया जाए ऐसा विचार कर वर के पिता ने उस लड़के और मामा ने बात की और वे राजी हो गए फिर उस लड़के को वर के कपड़े पहना तथा घोडी पर चढ़ा दर्वाजे पर ले गए और सब कार प्रसंता से पूर्ण हो गया फिर वर के पिता ने सोचा कि यदि विवाकार भी इसी लड़के से करा लिया जाए तो क्या गुराई है ऐसा विचार कर लड़के और उसके मामा से कहा यदि आप फेरों का और कन्यादान के काम को भी करा दें तो आपकी बड़ी ग्रपा होगी और मैं इसके बदले में आपको बहुत कुछ धन दूँगा तो उन्होंने सुईकार कर लिया और विवाकार भी बहुत अच्छी तरह से संपन हो गया परंत जिस समय लड़का जाने लगा तो उसने राजकुमारी की चुनड़ी के पले पर लिख दिया कि तेरा विवा तो मेरे साथ हुआ है परंत जिस कुमार के साथ तुमको भेजेंगे वह एक आँख से काना है और मैं काशी जी पढ़ने जा रहा हूं लड़के के जाने के पश्यात उस राजकुमारी ने जब अपनी चुनड़ी पर ऐसा लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया और कहा कि यह मेरा पती नहीं है मेरा विवा इसके साथ नहीं हुआ है वह तो काशी जी पढ़ने गया है राजकुमारी के माता पिता ने अपनी कन्या को विदा नहीं किया और बारात वापस चली गई उधर सेठ का लड़का और मामा काशी जी पहुँच गए वहाँ जाकर उन्होंने यग्य करना और लड़के ने पढ़ना शुरू कर दिया जब लड़के की आयू 12 साल की हो गई उस दिन उन्होंने यग्य रचार रखा था कि लड़के ने अपने मामा से कहा मामा जी आज मेरी तब्यत कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा अंदर जाकर सो जाओ लड़का अंदर जाकर सो गया और थोड़ी देर में उसके प्राण निकल गए जब उसके मामा ने आकर देखा तो वह मुर्दा पड़ा था तो उसको बड़ा दुख हुआ और उसने सोचा कि अगर मैं अभी रोना पीटना मचा दूँगा तो यग्य का कार अधूरा रह जाएगा अतह उसने जल्दी से यग्यकार समाप्त कर रहमणों के जाने के बाद रोना पीटना आरंभ कर दिया सैयोग वर्ष उसी समय शिवजी पार्वती जी उधर से जा रहे थे जब उन्हों ने ज़ोर जोर से रोने की आवाज सुनी तो पार्वती जी कहने लगी महाराज कोई दुक्या रो रहा है इसके कस्ट को दूर कीजिए जब शिवजी पार्वती जी ने पास जा कर देखा तो वहाँ वहर एक लड़का मुर्धा पड़ा था पारवती जी कहने लगी महाराज यह तो उसी सेट का लड़का है जो आपके वर्दान से हुआ था शिव जी कहने लगे हे पारवती इसकी आयू इतनी थी सो यह भोक चुका तब पारवती जी ने कहा हे महाराज इस बालक को और आयू दो नहीं तो इसके माता पिता तडब तडब कर मर जाएंगे पारवती जी के बारम बरागरे करने पर शिव जी ने उसको जीवन वर्दान दिया और शिव जी महाराज की क्रपा से लड़का जीवित हो गया शिव पारवती के अलाज चले गए तब वह लड़का और मामा उसी यग्यग करते तथा धामणा को भोजन कराते अपने घर की ओर चल पड़े रास्ते में वे उसी शहर में आये जहां उसका विभा हुआ था वहां पर आकर उन्होंने यग्या आरंब कर दिया तो उस लड़के के ससुर ने उसको पहचान लिया और अपने महल में ले जाकर उसकी बड़ी खातिर की साथ ही बहुत दास दासियों सही तादर पूरवक लड़की और जमाई को विदा किया जब वे अपने शहर के निकाट आये तो मामा ने कहा मैं पहले तुम्हारे घर जाकर खवर कर आता हूँ जब उस लड़के का मामा घर पहुँचा तो लड़के के माता पिता घर की छट पर बैठे थे और यह प्रण कर रखा था कि यदि हमारा पुत्र सा कुशल लोट आया तो हम राजी खुशी नीचे आ जाएंगे नहीं तो छट से गिर कर अपने प्राण खो देंगे इतने मैं उस लड़के के मामा ने आकर यह समाचार दिया कि आपका पुत्र आ गया है तो उनको विश्वास नहीं आया तब उसके मामा ने शपत पूरवग कहा कि आपका पुत अपनी इस्तरी के साथ बहुत सारा धन लेकर आया है तो सेठ ने आनंद के साथ उसका स्वागत किया और बड़ी प्रसंता के साथ रहने लगा इसी प्रकार जो कोई भी सौंबार के ब्रत को धारण करता है अथवा इस कथा को पढ़ता है और सुनता है उसकी समस्त मनो कामना पून होती है तो भक्तो जिस तरह से महादेव जी की क्रपा से साहुकार का परिवार हसी खुशी रहने लगा और आप सभी भी खुश रहे ये व्रत कता अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा